हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान में मध्यप्रदेश के परिवहन एवं संचार से रिलेटेड पूछी गई प्रश्नोत्तरी, जो कि आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिम मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है जबलपुर। व्याख्या जानेंगे इसकी। भारत के सत्रह रेलवे जोन में से एक पश्चिम सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय जबलपुर में है। इसकी स्थापना एक अप्रैल 2003 को हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2010 में किसको भारतीय रेलवे के सत्रहवें जोन का दर्जा प्राप्त किया गया था? इसका आंसर है मेट्रो रेलवे कोलकाता। व्याख्या जानेंगे इसकी। मेट्रो रेलवे कोलकाता को सन 2010 में भारतीय रेलवे के सत्रहवें जोन का दर्जा प्रदान किया गया था। कोंकण मेट्रो भी रेलवे के प्रशासनिक क्षेत्र में आता है, परंतु यह परिचालन के उद्देश्य से रेलवे जोन नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने मध्य प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन का प्रबंधन करने के लिए बंसल ग्रुप के साथ एक अनुबंध किया है? इसका आंसर है हबीबगंज। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन देश का पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन बन गया। मध्य प्रदेश की कंपनी बंसल ग्रुप को इस रेलवे स्टेशन के संचालन का ठेका मिला है। अब हबीबगंज स्टेशन का विकास पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में किया जाएगा। इसके साथ ही हबीबगंज निजी साझेदारी के तहत विकसित होने वाले देश का पहला स्टेशन बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली high speed bullet train Mumbai और किसके बीच दौड़ेगी? इसका आंसर है अहमदाबाद। व्याख्या जानेंगे इसकी। Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor Ahmedabad, Gujarat और भारत के आर्थिक केंद्र मुंबई के शहरों को जोड़ने वाली एक योजनाबद्ध हाई स्पीड रेल लाइन है। पूरा होने पर यह भारत की पहली उच्च गति वाली रेल लाइन होगी। निर्माण अप्रैल 2020 तक शुरू होने की उम्मीद है और परियोजना दिसंबर 2023 तक पूरा होने की उम्मीद थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई द्वारा निम्नलिखित में से कौन से एक परिचालित हवाई अड्डे का स्वामित्व और रखरखाव किया जाता है? इसका आंसर है खजुराहो। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई द्वारा खजुराहो में परिचालित हवाई अड्डे का स्वामित्व और रखरखाव किया जाता है। यह एक नागरिक हवाई अड्डा है। यहाँ कस्टम विभाग उपस्थित नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उन दो शहरों के नाम बताइए जहां मेट्रो रेल परियोजना को कार्यान्वित करने की योजना बनाई गई है। इसका आंसर है इंदौर और भोपाल। व्याख्या है इसकी। इंदौर और भोपाल में मेट्रो रेल परियोजना को कार्यान्वित करने की योजना बनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? इसका आंसर है हबीबगंज। व्याख्या है इसकी। भारतीय रेलवे द्वारा भोपाल स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन को पूर्ण रूप से पहले निजी रेलवे स्टेशन के तौर पर विकसित करने का निर्णय लिया। भारतीय रेल ने बंसल ग्रुप के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी के तहत समझौता किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? इसका आंसर है बावन। व्याख्या है इसकी। इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर बावन है, जबकि पहले इसको राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तिरसठ के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा हवाई अड्डा क्रियाशील नहीं है? इसका आंसर है पन्ना। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश का पन्ना हवाई अड्डा अब क्रियाशील नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग तीन पर स्थित नहीं है? इसका आंसर है सुजालपुर। व्याख्या जानेंगे इसकी। राष्ट्रीय राजमार्ग तीन आगरा को मुंबई से जोड़ता है। मध्य प्रदेश का नगर सुजालपुर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन पर स्थित नहीं है। मध्य प्रदेश में एन एच थ्री की कुल लंबाई 712 किलोमीटर तक है। यह सड़क मार्ग ग्वालियर एवं इंदौर से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदौर में आकाशवाणी केंद्र की स्थापना कब हुई? इसका आंसर है 22 मई 1955 को। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश के इंदौर में आकाशवाणी केंद्र की स्थापना 22 मई 1955 को की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना स्थित है? इसका आंसर है सीहोर। व्याख्या है इसकी। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में बुधनी तहसील में रेलवे स्लीपर बनाने का कारखाना स्थित है, जबकि भोपाल में रेलवे कोच फैक्ट्री है, जहां रेलवे के डिब्बों का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य है। इसका आंसर है ए और बी दोनों, मतलब पहला उद्देश्य है इसका गांव की मुख्य सड़क से जोड़ना और दूसरा उद्देश्य है पक्की सड़क बनाना। अब व्याख्या जानेंगे इसके बारे में।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत शिक्षा, स्वास्थ्य, विपणन आदि आवश्यक सुविधाओं का सभी लोगों तक आसानी से पहुंच सुनिश्चित करने के लिए राज्य ने सभी गांवों को अच्छी और बारहमासी सड़कों से जोड़ने पर ध्यान केंद्रित किया है। इसका शुभारंभ 2005 से 2005 को हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लंबा तथा सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है। इसका आंसर है एन एच थ्री और एन एच सेवेंटी सिक्स। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच थ्री है, जो आगरा, ग्वालियर, मुंबई को जाता है। यह 717 किलोमीटर लंबा है तथा एन एच छिहत्तर उदयपुर इलाहाबाद, जो कि सबसे छोटा राष्ट्रीय राज राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो कि 30 किलोमीटर का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? इसका आंसर है इंदौर। व्याख्या है इसकी। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में कार्यरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश राज्य से नहीं गुजरता है? इसका आंसर है एन एच आठ। व्याख्या जानेंगे इसकी। राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच आठ मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता। यह राजमार्ग गुरुग्राम, जयपुर, अजमेर, उदयपुर, अहमदाबाद, बड़ौदा, सूरत और खेड़ा से होता हुआ मुंबई को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सड़क विकास निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई? इसका आंसर है वर्ष 2004 में। व्याख्या जानेंगे इसकी। कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत मध्य प्रदेश सड़क विकास निगम लिमिटेड का गठन पूर्ण रूप से सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी के रूप में किया गया। मध्य प्रदेश को 14 जुलाई 2004 को कंपनी शुरू करने का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ, जिसके अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य सेतु निर्माण निगम लिमिटेड को उत्तराधिकारी घोषित कर राज्य के राष्ट्रीय राजमार्ग और मुख्य जिला मार्ग की परियोजनाओं को लागू करने की जिम्मेदारी दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की राजधानी भोपाल में किस रेलवे जोन द्वारा रेल परिवहन सेवा संचालित होती है? इसका आंसर है पश्चिम मध्य रेलवे। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश के ग्वालियर भोपाल में पश्चिम मध्य रेलवे जोन के माध्यम से रेल परिवहन सेवा संचालित होती है, जिसका संभागीय मुख्यालय खंडवा में है। इसके अतिरिक्त भोपाल में उत्तर मध्य रेलवे द्वारा भी रेल परिवहन सेवा का संचालन होता है। 5 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को मध्य रेलवे जोन का गठन कई सरकारी स्वामित्व वाली रेलों को मिलाकर किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में प्रथम रेल मार्ग कब प्रारंभ हुआ? इसका आंसर है वर्ष अठारह सौ सड़सठ। व्याख्या है इसकी। मध्य प्रदेश राज्य का पहला रेल मार्ग इलाहाबाद जबलपुर के मध्य वर्ष अठारह सौ सड़सठ से प्रारंभ हुआ। इसके बाद वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में खंडवा इंदौर रेल लाइन का निर्माण किया गया था, जिसे होलकर स्टेट रेलवे लाइन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय द्वारा मध्य प्रदेश में रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना कब की गई? इसका आंसर है वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में। व्याख्या है इसकी। रेल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के निशातपुरा में वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में रेलवे कोच फैक्ट्री की स्वीकृति प्रदान की गई, जिसने अपना कार्य वर्ष उन्नीस सौ नवासी से आरंभ किया था। मध्य प्रदेश की निशातपुरा कोच फैक्ट्री में अब link of man Bush L H B तकनीक से बने कोच की रिपेयरिंग का काम किया जाता है। इस कोच फैक्ट्री में हर साल करीब 750 आईसीएफ कोच का पुनर्निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा रेलवे रसोई गृह कहाँ पर है? इसका आंसर है इटारसी। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन होने का गौरव हासिल करने वाले इटारसी रेलवे जंक्शन अपने बड़े रेलवे रसोई गृह के कारण भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? इसका आंसर है इटारसी। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश का एकमात्र रेलवे जोन जबलपुर में है तथा उत्तर भारत को दक्षिण भारत से जोड़ने वाला रेल मार्ग मध्य प्रदेश से होकर गुजरता है। राज्य में भोपाल, बीना, ग्वालियर, इटारसी, कटनी, जबलपुर, इंदौर, रतलाम और उज्जैन प्रमुख रेलवे स्टेशन हैं। इनमें से सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन इटारसी है। इटारसी मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले की एक तहसील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस रेलवे जोन के द्वारा रेल परिवहन नहीं होता है? इसका आंसर है उत्तर पूर्वी रेलवे। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश में तीन रेलवे जोन, मध्य रेलवे, पश्चिम रेलवे तथा दक्षिण पूर्वी रेलवे द्वारा रेल परिवहन होता है, जबकि उत्तर पूर्वी रेलवे द्वारा प्रदेश में रेल परिवहन नहीं होता। मध्य प्रदेश में पश्चिम मध्य रेलवे जोन के नाम से जबलपुर में रेलवे जोन स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की प्रथम आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली ट्रेन कौन सी है? इसका आंसर है भोपाल एक्सप्रेस। व्याख्या जानेंगे इसकी।
देश की प्रथम आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली ट्रेन भोपाल एक्सप्रेस है। भोपाल एक्सप्रेस को हजरत निजामुद्दीन एक्सप्रेस भी कहा जाता है। यह ट्रेन भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन से प्रारंभ होकर विदिशा, बीना, झांसी, ग्वालियर, मुरैना, आगरा होते हुए हजरत निजामुद्दीन तक जाती है। राज्य की रेवांचल एक्सप्रेस भी आईएसओ प्रमाणित रेलगाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा रेलवे स्टेशन आईएसओ 9001 प्रमाण पत्र प्राप्त करता है? इसका आंसर है हबीबगंज। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य के हबीबगंज रेलवे स्टेशन को आईएसओ 9001 प्रमाण पत्र प्राप्त करने का गौरव हासिल है। आईएसओ 9001 सर्टिफाइड भारत का पहला रेलवे स्टेशन है। यह स्टेशन भारत की पहली सर्टिफाइड ट्रेन शान ए भोपाल एक्सप्रेस का मुख्यालय है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन भोपाल शहर का दूसरा रेलवे स्टेशन है। इस स्टेशन में यातायात का संचालन वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में प्रारंभ हुआ था। हबीबगंज स्टेशन को वर्ल्ड क्लास बनाने के लिए भारतीय रेल स्टेशन विकास निगम लिमिटेड आईआरएसडीसी और बंसल ग्रुप के बीच एमओयू समझौता हो गया है। जर्मनी के बर्लिन और चीन के तियानजिन रेलवे जोन की तरह इसे बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मध्य प्रदेश का एकमात्र सिंधी समाचार पत्र कौन सा है? इसका आंसर है फर्ज। व्याख्या जानेंगे इसकी। राज्य का एकमात्र सिंधी समाचार पत्र दैनिक फर्ज है। फर्ज समाचार पत्र का प्रकाशन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का पहला वाईफाई एवं कैशलेस सुविधा युक्त स्टेशन कौन सा है? इसका आंसर है हबीबगंज। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश राज्य का प्रथम नगद रहित लेन देन एवं इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए वाईफाई सुविधा से युक्त स्टेशन हबीबगंज रेलवे स्टेशन है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन वर्तमान में बंसल ग्रुप के द्वारा संचालित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की मृणाल पांडे कौन से व्यवसाय से संबंधित है? इसका आंसर है पत्रकारिता। व्याख्या जानेंगे इसके। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ जिले में 26 फरवरी 1946 को मृणाल पांडे का जन्म हुआ था। मृणाल पांडे भारत एक पत्रकार, भारत के एक पत्रकार, लेखक एवं भारतीय टेलीविज़न की जानी मानी हस्ती हैं। वर्तमान में वे प्रसार भारती की अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का पहला टीवी स्टूडियो कहाँ स्थापित किया गया? इसका आंसर है भोपाल। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश का पहला टीवी स्टूडियो प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थापित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा तथा देश में पहला आदिवासी संचार शोध केंद्र स्थापित है। इसका आंसर है झाबुआ। व्याख्या जानेंगे इसकी। भारत एवं मध्य प्रदेश का पहला तथा विश्व का दूसरा आदिवासी संचार शोध केंद्र प्रदेश के झाबुआ जिले में स्थापित किया गया है। विश्व का पहला आदिवासी संचार शोध केंद्र ऑस्ट्रेलिया को स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की एकमात्र खेल पत्रिका कौन सी है? इसका आंसर है खेल हलचल। व्याख्या जानेंगे इसकी। मध्य प्रदेश की खेल पत्रिका खेल हलचल के नाम से इंदौर से प्रकाशित होती है। यह मध्य प्रदेश की एकमात्र खेल पत्रिका है। इस पत्रिका का प्रकाशन इंदौर जिले से 1915 ईस्वी से प्रारंभ हुआ।